महाराष्ट्र को इस समय भारी बारिश से राहत मिली है, लेकिन कुछ दिन पहले कई जिलों में भारी बारिश होने के कारण किसानों को बहुत नुकसान झेलना पड़ा है। इस बारिश ने कृषि फसलों को भी प्रभावित किया है, तो वहीं धुले जिले के कपास किसानों को भी भारी बारिश से काफी नुकसान हुआ है। अत्यधिक बारिश के कारण कपास की फसल पर कवक रोग देखा जा रहा है, साथ ही रस चूसने वाले कीड़ों का अटैक भी बढ़ गया है। खेतों में पानी जमा होने से फसल खराब हो रही है और इससे कपास के उत्पादन में भारी कमी आने का अनुमान जताया गया है। फसलों पर बढ़ते कीटों के अटैक से किसान चिंतित है। किसान अब सरकार से पंचनामा कर जल्दी ही मुआवजे की मांग कर रहे हैं। जिले के किसानों का कहना है कि बारिश में कपास के साथ साथ सोयाबीन की फसल भी कीटों के हमलों से नष्ट हो रही है। इस साल धुले जिले के सकरी तालुका में भारी बारिश हुई, जिससे खेतों में भारी मात्रा में पानी जमा हुआ और बारिश के कारण कपास की फसलों को अधिक नुकसान पहुंचा। और शुरुआती अनुमान के मुताबिक इस भारी बारिश से जिले में तीस हजार हेक्टेयर क्षेत्र प्रभावित हो चुका है। पिछले साल जिले में एक लाख सात हजार एक सौ नौ हेक्टेयर में कपास बोया गया था, जिसमें से सत्तर हजार दो सौ पिचानवे हेक्टेयर कपास उत्पादन हुआ था। इस साल एक लाख सात सौ सैंतालीस हेक्टेयर में बुआई की गई है, जिसमें से चौरासी हजार नौ सौ इकसठ हेक्टेयर में कपास की बुआई हो चुकी है। पिछले साल की तुलना में इस वर्ष कपास की खेती का क्षेत्रफल ग्यारह हजार हेक्टेयर बढ़ा है। वहीं भारी बारिश से कपास को व्यापक नुकसान हुआ है और फंगल रोगों का प्रकोप भी बढ़ता जा रहा है। साथ ही रस सोखने वाले कर्मियों का अटैक भी बढ़ा है और जहां एक और उत्पादन लागत बढ़ रही है, वहीं दूसरी ओर उत्पादन में कमी आ सकती है। इसके चलते किसानों में चिंता बनी हुई है। दरअसल जून महीने से ही किसानों ने कृषि पर काफी खर्च किया है। छिड़काव, निराई और खाद लेकर फसलों में वृद्धि की गई, लेकिन बारिश के कारण किसानों को सिर्फ निराशा ही हाथ लगी। अब किसान मांग कर रहे हैं कि प्रशासन नुकसान का आकलन करे और जल्द ही मुआवजा देवे। Bureau report, market times TV.